हेलो दोस्तों, SR electronic चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। आज हमारे पास रिपेयर होने आया है दोस्तों, ये देखिए CRT TV जो कि संतोष कंपनी है, जो कि बहुत ही पुराना कंपनी है, चौदह इंची का। देख सकते हैं इसमें ये जो टीवी का है जो retrace line, white retrace line के जैसा इसमें लाइनिंग आ रहा है। देखिए इसमें CRT TV का जो सर्किट है ये ओरिजिनल सर्किट नहीं है, इसमें चाइना सर्किट लगाया हुआ है। और ये देखिए इसमें की देखिए ये बटन यहाँ पे लगाया हुआ है इस तरह से। देखिए तो चलिए इसमें देखते हैं कि इसमें लाइन देके दिखाते हैं आपको कि इसमें ऐसा क्या फॉल्ट है इसमें जो इस तरह से है। देखिए इस तरह से। तो चलिए इसका मेन लीड को लगाते हैं आपको पावर प्लग में और दिखाते हैं आपको कि किस तरह से इसका फॉल्ट है इसको। तो देखते रहिए हमारा वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी ना देखें। अगर कुछ सीखना चाहते हैं CRT TV का भी रिपेयरिंग तो बिल्कुल स्किप करके ना देखें और पूरा देखें वीडियो। और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लेना ताकि आने वाला इसी तरह से लेटेस्ट वीडियो डालूं तब आपको जल्दी मिल सके और कुछ देख के सीख सकें। तो चलिए मैं इसको पावर प्लग में डालता हूँ इस तरह से। देखिए तो देखिए इसमें लाइट आ चुका है हमारे पास। देखिए इसमें इंडिकेटर आ चुका है। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से इसमें हमारा अंदर में देखिए Retrace लाइन आ रहा है। देखिए इस तरह से वाइट लाइन, देखिए इसी तरह से Retrace लाइन आता है। तो इस फॉल्ट को किस तरह से जड़ से ख़त्म करना है दोस्तों, जड़ से ख़त्म करने का है तो इस तरह से वीडियो देखें और इस तरह से रिपेयर करें हमारे जैसे। ये नहीं कि आप थोड़ा सा रिपेयर कर देंगे कुछ इस तरह से फॉल्ट कर ठीक नहीं होगा दोस्तों। इसको किस तरह से इसका फॉल्ट आया है उसको जड़ से रिपेयर करने का कोशिश हम करेंगे दोस्तों और दिखाएंगे आपको और हमारे व्यूअर को इस तरह से दिखाएंगे कि हाँ, उन भी सीख के इस तरह से कर सकें। तो चलिए दोस्तों इसको हम अनप्लग करते हैं। ये देखिए इस तरह से, और टीवी को मैंने खोल लिया हूँ इस तरह से, इसका बैक को स्क्रू को सबको निकाल लिया हूँ ताकि आपको आपका समय बचा सकूँ मैं। देखिए इस तरह से, इस तरह से देखिए इस तरह से मैंने इस टीवी को ओपन कर ले रहा हूँ। देखिए इस तरह से, जो कि बहुत ही दिनों से ये खुला है दोस्तों। देख सकते हैं इसके बॉडी में भी देख सकते हैं इस तरह से, देख सकते हैं कितना धूल मिट्टी जमा हुआ है दोस्तों। लेकिन यहाँ अभी फ़िलहाल मैं साफ़ नहीं करूँगा दोस्तों इसको, इसकी फॉल्ट को पहले मैं क्लियर कर लेता हूँ, उसके बाद मैं सफाई कर करके इसको पैक करके दे दूँगा कस्टमर को। देखिए इस तरह से, देखिए जो कि काफ़ी गंदा हो चुका है दोस्तों, ये देखिए। फिर भी इसमें थोड़ा सा हमें साफ़ करना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि इसका वोल्टेज सबको चेक करना पड़ेगा हमें कि इसका फॉल्ट को किस तरह से है। देखिए इस जगह पे हमें चेक करना पड़ेगा और इसका जो मेन सर्किट पे चेक करना पड़ेगा। देखिए इस तरह से देखते रहिए दोस्तों वीडियो को। इस तरह से देखिए, देखिए यहाँ पे इसका बेस पीसीबी इसका वोल्टेज को चेक करेंगे पहले। देखिए तो मैं कैमरा को सेट कर लेता हूँ थोड़ा सा। देखते रहिए वीडियो को, वीडियो को छोड़ के जाना नहीं है दोस्तों, आपको वीडियो छोड़ देंगे तो आप कुछ सीख नहीं पाएंगे और गलत गलत कर, कमेंट करने लग जाएंगे और कमेंट करेंगे गलती से तो अब भाई हमें आपका जिम्मेवारी नहीं होगा दोस्तों। आप वीडियो नहीं देखेंगे पूरा, सीख नहीं पाएंगे और गलत कमेंट करने लगेंगे तो हम उसका जिम्मेवार नहीं है दोस्तों। देखिए इस तरह से, देखिए भाई इस तरह से इसका देख लीजिए। तो यहाँ पे हमें पहले वोल्टेज चेक करना होगा दोस्तों। तो वोल्टेज चेक करने के लिए दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ पहले इस तरह से करके, ताकि आपको चेक करते समय आपको दिखाई दे। तो मैंने मीटर को सेट कर ले रहा हूँ इस जगह पे, देखिए इस तरह 200 के रेंज पे चेक, देखिए इस तरह से। तो मीटर को एक जगह पे इस तरह से मैं रख दूंगा ताकि आपको दिखाई दे। देखिए इस जगह पे भी रख दूंगा तो दिखाई, सॉरी दोस्तों इसमें भी दिखाई नहीं देगा आपको, इस जगह पे रख देता हूँ मैं। और एक प्रोब को आपको ग्राउंड कर लेना है दोस्तों। देखिए इस तरह से अर्थ का जो ये जो अर्थ है दोस्तों, इसका ग्राउंड इसे बॉडी से रहता है, तो इस जगह पे किसी भी इस जगह पे एक अर्थ को कनेक्ट कर दीजिएगा इस तरह से, और एक प्रोब को आप पकड़ लीजिएगा इस तरह से। और चलिए इसमें लाइन दे के देखते हैं पहले। देखिए इस तरह से हमने इसमें लाइन दे दिया है और हमारा टीवी चालू हो चुका है। अब देखते हैं कि इसका वोल्टेज को हमें किस तरह से देखना है। देखिए इस तरह से, इस तरह से वोल्टेज को इसमें चेक करेंगे। सबसे पहले हमारा 180 वोल्टेज जो मिसिंग होता है या कुछ कारण होता है दोस्तों, उस टाइम में ये फॉल्ट हमें नज़र आता है। तो उस समय का ये जो वोल्टेज है इसको किस तरह से हम चेक करेंगे कि हमारा 180 वोल्ट कहाँ से है। तो ये देख, देख सकते हैं दोस्तों, इसमें एस एस टी सेक्शन है, ये देखिए इस तरह से। तो यहीं से हमारा देखिए इसमें तीन वायर निकला होता है दोस्तों, ये देखिए ये हमारा तीन वायर यहाँ से आता है। और जब यहाँ से अगर हमारा 180 वोल्ट नहीं बनेगा तो हमारा इस बेस पीसी भी नहीं आएगा। अगर यहाँ पे हमारा 180 वोल्ट आ रहा है तो इधर का सेक्शन हमारा ओके है दोस्तों, तो इधर हमको छेड़ना नहीं है। देखिए तो यहाँ पे हमारा वोल्टेज को चेक करेंगे सबसे पहले। तो दिख रहा है दोस्तों आपको मीटर भी, तो मैं चेक करता हूँ इस तरह से। देखिए यहाँ पे हमारा 180 वोल्ट का लिखा हुआ है दोस्तों, इस वाला पॉइंट पे। तो आपको मीटर में नहीं दिखाई देता होगा दोस्तों। देखिए इस तरह से, देखिए कितना दिखाई दे रहा है। तो 180 के करीब तो नहीं है, फिर भी इसमें कुछ तो, लेकिन वोल्टेज इसमें आ रहा है, थोड़ा सा कम या ज़्यादा होता है दोस्तों, इसमें घबराने की बात नहीं है। एसी वोल्टेज, हीटर का वोल्टेज देखिए इसमें भी हमारा थ्री पॉइंट एट नाइन करीब आ रहा है वोल्टेज। देखिए इस तरह से हीटर का वोल्टेज आ रहा है, हमारा 180 वोल्टेज भी प्रेजेंट कर रहा है हमारे पास, और ये हमारा यहाँ ग्राउंड है दोस्तों यहाँ पे। देखिए तो हीटर का वोल्टेज को चेक करने के लिए हमारा चार से पाँच वोल्ट के अंदर में ही मतलब ये रहता है दोस्तों। तो हमें एसी 200 के रेंज में हम चेक कर सकते हैं हीटर वोल्टेज को। देखिए इस तरह से, तो इसका मतलब हमारा यहाँ से वोल्टेज हमारा आ रहा है। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से हमारा इसमें भी आ रहा है, देख सकते हैं। ये हमारा 180 वोल्ट का लाइन है, देख सकते हैं इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, जो कि ये हमारा रेजिस्टेंस पे जाता है। देखिए तो रेजिस्टेंस पे भी देख सकते हैं इसमें ये ऊपर में आ रहा है एक सौ चौहत्तर करीब, देख सकते हैं आप। इस तरह से रिपेयर करेंगे दोस्तों तो आपको आसानी होगा और अपना टीवी लाइफ टाइम चलने लगेगा दोस्तों। ये जो बीमारी आता है ये बार बार नहीं आएगा दोस्तों आपका। देख सकते हैं कि इसमें सारा वोल्टेज मौजूद है। 20 वोल्ट से आपका नीचे का वोल्टेज है तो आपको इस यहाँ पे चेक कीजिएगा। देखिए यहाँ पे इस वाला सेक्शन पे तो आपको बराबर दिखाई देगा। हम जानते हैं दोस्तों, इसलिए हम यहाँ पे भी चेक करके अब दिखा देते हैं, लेकिन आपको नए हैं तो आपका एक्यूरेट आपको वोल्टेज जानने के लिए दोस्तों इस पर कीजिएगा तो आपको बराबर दिखाई देगा वोल्टेज। तो देखिए मैं इसको आपको आई के वोल्टेज को चेक करके दिखा देता हूँ, जो कि इस तरह से, जो कि ये हमारा मेन आईसी से हमारा आरजीबी जो वोल्टेज इनपुट ये इसमें होता है बेस पीसीबी में। देखिए इस तरह से 8.43 इतना वोल्टेज इसमें भी आ रहा है। देखिए इस तरह से, देखिए ये हमारा आरजीबी का वोल्टेज वन आ रहा है। देखिए इस तरह से, देखिए इसमें भी 1.2, देखिए 1.4, देखिए इस तरह से 1.4। देखिए ये हमारा ग्राउंड है लास्ट का। देखिए तो इसमें हमारा जो सर्किट है, सर्किट से हमें सारा वोल्टेज हमें इसमें इनपुट हमें मिल रहा है। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से मैं सेट कर ले रहा हूँ और इस तरह से देखिए इसमें भी देख सकते हैं। देखिए इस तरह से ये सब में भी वोल्टेज हमारा इन हो रहा है। देखिए, देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से, देखिए सारा वोल्टेज हमें इनपुट में मिल रहा है और हमारा CRT TV में बस वाइट रिट्रेस लाइन का प्रॉब्लम है। तो इस तरह से रिट्रेस लाइन को आप आसानी से कर सकते हैं, जो कि आप इस सीआरटी बोर्ड में से आपको चेक करना है कि यहाँ से हमारा इनपुट यहाँ वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा है। बस इतना सा फाइंड करना है पहले, या इधर अब आ रहा है तो यहाँ से आपको छेड़ना नहीं है। जैसे ये देखिए इस तरह से ये आपका किसी लाइन में या किसी इस जगह पे डाइवर्ट है या रेजिस्टेंस है या कुछ भी है, इस जगह पे छेड़ना नहीं है आपको। देखिए इस तरह से देखिए हमारा इसमें वोल्टेज सारा का सारा मौजूद है। तो चलिए आप और एक आपको जो दिखाता हूँ इस तरह से, मैं इसको पावर को ऑफ कर लेता हूँ। इस तरह से देखिए, इस तरह से मैं इसको आपको डाउन कर लेता हूँ इस तरह से। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं कि इसमें क्या है। और इस तरह से देखिए, इस तरह से ये जो है यहाँ पे ई एस टी देख सकते हैं कि ये इसमें हमारा ई एस टी सेक्शन है, ये वाला। ये है हमारा ई एस टी सेक्शन। देखिए इसमें थोड़ा सफाई कर देने से दोस्तों ये चमकने लग जाता है। देखिए इस तरह से बस ये कस्टमर अपने घर पे इस तरह से रख देता है कि इसमें धूल मिट्टी अंदर घुस जाता है दोस्तों। इसके ऊपर में कुछ रखता नहीं है, जो इस तरह से इसका खराबी आने लगता है दोस्तों। जब धूल मिट्टी किसी कनेक्ट एरिया में इस तरह से लूज कॉन्टैक्ट जैसा करने होता है दोस्तों, तो स्पार्किंग कर करके होता है, तो इस तरह से भी खराबी आने का चांस हो जाता है दोस्तों। देखिए इस तरह से बहुत ही छोटा बीमारी है, लेकिन ये आपका टीवी को पूरा बर्बाद करके रख देगा। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से ये सारे का सारे वोल्टेज को देख लीजिएगा और समझ लीजिएगा कि यहाँ पे फॉल्ट कहाँ से आता है। तो आप सबका ये वोल्टेज ओके है, यहाँ पे जो बेस पीसीबी है यहाँ पे वोल्टेज ओके है, तो आपको एक ही सेक्शन बच जाता है आपको चेक करने के लिए। यहाँ पे देखिए ये जो ई एस टी है, क्या ई एस टी से हमारा ये देखिए ये स्क्रीन का है, ये लाइट का है। देखिए ये इसमें दो टर्मिनल दिया हुआ है, देख, देख सकते हैं इसमें। इसमें ये है एक को कम बेसी कर सकते हैं स्क्रीन के। देखिए ये देखिए ये दोनों को हमें चेक करके देखना पड़ेगा कि इसको घुमा के देखना पड़ेगा क्या ये प्रीसेट हमारा काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, या ये प्रीसेट हमारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। क्या हम लाइट को कम या ज़्यादा करके देखेंगे, क्या इसमें से हमारा लाइट कम या ज़्यादा हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि हमारा वोल्टेज तो सब कुछ बराबर है, फिर भी ये हमारा वाइट रिट्रेस लाइन दे रहा है। तो क्यों दे रहा है इसको, या इसका लाइट कम हो गया या ज़्यादा हो गया या क्या कारण हुआ, तो यहीं पे देखते रहिए। मैं फॉल्ट को आपको दिखाता हूँ, आपको जड़ से ख़त्म हो जाएगा आपका फॉल्ट को इस तरह से। देखिए आपको टीवी को थोड़ा घुमा लेता हूँ मैं। देखिए इस तरह से इतना में दिखाई देगा आपको। देखिए इस तरह से तो मैंने इसको टीवी को कनेक्ट कर ले रहा हूँ।
देखिए ये टीवी हमारा चालू हो गया है। देखिए देखिए इस तरह से, देखिए हमारा डिस्प्ले पे देखिए इस तरह से आ रहा है। ये देखिए इस तरह से अगर हम इसमें पिक्चर चलाएंगे तो ये पिक्चर धुंधला हो जाएगा, ये Retrace लाइन ऊपर में दिखाई देने लगेगा और हमें क्लियर पिक्चर नहीं दिखाई देगा। तो एक ही रीज़न है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से देखते रहिए मैं क्या करता हूँ आपको। ये देखिए आपको मैं क्या करके दिखाता हूँ, देख लीजिए। यहाँ पे ये जो हमारा प्रीसेट है, ये नीचे वाला को हमें देखना है कि इसमें हमारा कम या ज़्यादा करके देखेंगे। तो मैं चलो इसको कम करके देखता हूँ। देखिए देखिए इस तरह से हमारा अब ज़्यादा लाइट कर देते हैं तो इसमें से देखिए ये हमारा Retrace लाइन वापस आ गया और थोड़ा सा इसको कम कर लेते हैं। देखिए इस तरह से, देखिए इतना, देखिए रेड रेड होने का, देखिए इस तरह से कभी वाइट होता है कभी रेड होता है दोस्तों। देखिए इस तरह से। तो मैं पहले ही इस टीवी को देख के समझ चुका था दोस्तों। ये देखिए जब इसका ये लोगो दिख रहा है, देखिए ये लोगो हमारा चल रहा है, ये लोगो, ये लोगो में हमें क्लियर ही नज़र आ रहा था, तो हमें समझ ही गया था कि इसका फॉल्ट इस एस टी में ही है, जो कि ये एस टी इसका प्रीसेट जब लूज कॉन्टैक्ट होने लगता है दोस्तों, जो कि धूल मिट्टी डस्ट या कुछ दिन चलने के बाद में ये जो काम करना थोड़ा लूज हो जाता है, तो इस स्थिति में यही इसका फॉल्ट होता है, जबकि सारा वोल्टेज हमें ओके है। तो इस स्थिति में यही इसका खराबी है। देखिए तो मैं अभी इसमें देखता हूँ आपको कि पिक्चर चला के दिखाता हूँ आपको। देखिए क्या हमारा पिक्चर इसमें क्लियर नज़र आता है या नहीं। देखिए इस तरह से, तो मैं इसमें लगा रहा हूँ ऑडियो वीडियो। देखिए इस तरह से ये है हमारा, देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से ये इसका,
जेठालाल केस में एक नाटकीय मोड़ आ गया है। उन्हें एक सीन परफॉर्म करने के लिए कहा गया है। अगर वो इस सीन को वैसा ही कर पाए तो ये प्रूव हो जाएगा कि भैया ने एक्टिंग नहीं की, जेठालाल ने ही एक्टिंग की थी।
देखिए इस तरह से इसका पिक्चर कैसा हो रहा है। देखिए
सवाल ये आएगा कि आखिर भैया गए कहाँ?
देखिए इस तरह से ये चल रहा है दोस्तों।
उनकी आत्मा की मौत की क्या वजह थी?
देखिए इसका इस कोड से probalam हो रहा है और इसका इस तरह से हो रहा है। देखिए इस तरह से, देखिए, और इसका जब प्रीसेट ही ख़राब होने लगेगा दोस्तों तो आपको पिक्चर में क्लियरिटी नहीं दिखाई देगा दोस्तों। तो चलिए इसको ऑफ कर लेते हैं एक बार। देखिए इस तरह से, और इसको देखते हैं, इसको फिर से घुमाते हैं इस तरह से। देखिए देखिए इस तरह से, इस तरह से घुमा के दिखाते हैं कि आपको दिखाई दे दोनों साइड से। देखिए इस तरह से। फ़िलहाल अभी इसमें रेड दिखाई दे रहा है दोस्तों। देखिए इस तरह से। तो सबसे पहले इसका इस साइड का इसमें थोड़ा डिसोल्डिंग करना पड़ेगा हमें, सोल्डिंग करना पड़ेगा, क्योंकि रेड हो रहा है, वाइट हो रहा है। इस तरह से देखिए। तो सबसे पहले हम ये लेंगे आपका सोल्डर वायर और सोल्डिंग, ताकि हम इसका थोड़ा सा सोल्डरिंग कर दें। इसको जो पुराना डिसोल्डिंग हो चुका है दोस्तों, ये लूज कॉन्टेक्ट होने का जैसा हुआ है। तो ये देखिए इस तरह से। तो ये सब सारे पिनों पे इसको एक बार फिर से इसको ये देखिए थोड़ा सा रंगा लेके इसको इस तरह से कर देंगे। देखिए इस तरह से। इसी तरह से आप भी थोड़ा जहाँ लूज कॉन्टेक्ट होता है, डी सोल्डिंग होता है, लूज कॉन्टेक्ट इसको इस तरह से कीजिएगा। जब टीवी बहुत दिन से चलते चलते ये इस स्थिति में होता है तो इस तरह से होता है। देखिए देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से। जब यहाँ टीवी चलते रहता है तो यहाँ हीट जनरेट होता है। देखिए जो इसका कलर probalam आता है कभी-कभी इस तरह से probalam आता है तो इसको इस तरह से ये कीजिएगा। देखिए इस तरह से इसका जो रेजिस्टेंस होता है उन सब का पिन को इस तरह से दोबारा देखिए सोल्डिंग कर दीजिएगा इस तरह से। देखिए इतना सा आपको करना है पहले। देखिए इस तरह से करने के बाद में देखिए क्या होता है। देखते देखिए इस तरह से मैं घुमा ले रहा हूँ टीवी को। देखिए अब लगा के देखते हैं थोड़ा पावर इसमें कि इसमें क्या रिजल्ट है अभी। देखिए ये पावर हमारा बटन जो इंडिकेटर है ये जल चुका है। देखिए अभी देखिए टीवी अभी बराबर चल रहा है। देखिए देखिए इस तरह से। देखिए अभी फिर से वापस हो गया इस तरह से, क्योंकि इसका प्रीसेट जो है ना, देखिए इस तरह से मैं प्रीसेट को इस तरह से कम या ज़्यादा करता हूँ। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से, देखिए बढ़ा देता हूँ तो किस तरह से हो जाता है। देखिए देखिए इतना छोटा सा फॉल्ट है ये इस प्रीसेट में, इस तरह से होता है। तो इसमें आप पूरा ई एस टी को भी चेंज कर सकते हैं, तो ताकि इसमें इस बीमारी का कभी इलाज दोबारा और करना ना पड़े। देखिए इस तरह से। तो चलिए मैं इसको आपका इलाज को दिखा देता हूँ आपको पहले किस तरह से आपको भी ठीक करना है। देखिए इस तरह से ये जो ई एस टी है देख सकते हैं, ये वाला देखिए, देखिए ये वाला, ये जो पॉइंट पे हमें क्या करना है, इस तरह से हमें मोमबत्ती तो आपके पास होगा ही, या ग्लू है तो ग्लू लगा दीजिएगा, आपके पास ये भी नहीं है तो ग्लू लगा दीजिएगा, और ग्लू नहीं है तो ये आपको मिल ही जाएगा मोमबत्ती। देखिए इस तरह से जिस प्रीसेट पे है ना, इस प्रीसेट का जो ये है ये लूज हो चुका है दोस्तों। तो लूज हो चुका है तो इस स्थिति में देखिए ऐसा मोमबत्ती लीजिएगा आप, देखिए इस तरह से, और शोल्डर तो है ही आपके पास, शोल्डर रहेगा तो इस तरह से आपको इसमें गर्म करके इस जगह पे हमें गिराना है दोस्तों मोमबत्ती को। देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से मैंने गर्म करके इस जगह पे मोमबत्ती गिरा दिया हूँ। देखिए इस तरह से, देखिए बस इतना सा काम करना है आपको अगर यही ई एस टी में चलाना है तो। इसमें आपका पिक्चर भी चलेगा, कुछ नहीं है इसमें और कुछ खराबी होने का चांस नहीं है, इसका प्रीसेट बन जाएगा दोस्तों। इसको आप चेंज करने जाओगे तो आपका ज़्यादा खर्चा हो जाएगा दोस्तों, न्यू लगाने जाओगे तो। देखिए इस तरह से, चलिए आपको दिखाते हैं फिर से। देखिए इस तरह से ये हमारा इंडिकेटर जल चुका है। देखिए इस स्थिति में, देखिए इस तरह से, तो इसको आपको सेट कर लेना है कि आपको कहाँ पे छोड़ना है। देखिए इस, इतना में छोड़ना है आपको। देखिए तो मैंने अब इसको दोबारा कर दे रहा हूँ इस जगह पे, ताकि आपका इतना में सेट होके रह जाए। देखिए इतना में सेट होके रह जाए ताकि ये हमारा हिले नहीं और दोबारा इस तरह से probalam हमें देखने को ना मिले। देखिए इस तरह से ये हमारा बन चुका है दोस्तों, देख सकते हैं आप। इसको पिक्चर थोड़ा चला के दिखाते हैं आपको। देखिए इसका ऑडियो वीडियो लीड लगाते हैं।
जेठालाल।
देखिए इस तरह से इसका ऑडियो वीडियो जो सॉकेट है दोस्तों, ये इसका लूज कॉन्टेक्ट हो रहा है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से, देखिए
तो जेठालाल जी तैयार हैं?
देखिए इस तरह से, देखिए इस तरह से इसका जो सॉकेट है बहुत ही ख़राब हो चुका है।
ये कैसी परीक्षा है, ये कैसा इंसाफ है? ये रहस्य सुना ही नहीं।
देखिए इस तरह से किया हूँ तो अभी देखिए ठीक है चल रहा है।
आत्मा की रक्षा के लिए मुझे मेरी फ़िल्म दिखा रहे हो?
देखिए इस तरह से। तो मैं आपको ज़्यादा देरी तक वीडियो चला के नहीं दिखा सकता हूँ दोस्तों, कॉपीराइट आने का चांस हो जाता है। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो से आपको कुछ समझ में आया होगा दोस्तों। इस तरह से आप अपने टीवी को भी रिपेयर कर सकते हैं दोस्तों और आसानी से सुधार सकते हैं बिना खर्च किए भी। ये देखिए दोस्तों, अगर इसी चीज़ को लेके जाते हैं तो दोस्तों आप किसी मैकेनिक के पास, तो इससे आपको ज़्यादा पैसे लूट लेंगे दोस्तों और इस तरह से करके रिपेयरिंग कर देंगे। इस तरह से आपको फॉल्ट आप घर पे भी ठीक कर सकते हैं और आसानी से कर सकते हैं दोस्तों, जो कि ये बहुत ही दिनों तक चलेगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा इसके बाद में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को थोड़ा इधर से आपको दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या देखिए इस तरह से ये हमारा, ये देखिए ये हमारा योक कॉइल है देखिए, और ये हमारा बेस पीसीबी है, ये हमारा मेन, ये देखिए इस तरह ये एस टी है यही, और ये जो हमारा ये देखिए इस तरह से यहाँ पावर सेक्शन का ये है। देख जिस फॉल्ट पे होता है, जिस जगह पे, उसी जगह पे आपको काम करना सीखना होगा दोस्तों। इस तरह से जब आप एक्सपर्ट बन जाएंगे, जो टीवी का एक एक पार्ट को आप समझ जाएंगे कि ये किस सेक्शन का भाग है और यहाँ के किस सेक्शन में ये चलता है दोस्तों, तो उस समय आप सीख जाएंगे कि आप, आपको बताना नहीं पड़ेगा दोस्तों या आपको कुछ करना नहीं पड़ेगा दोस्तों। इस तरह से देख सकते हैं। तो मैंने इस CRT TV को अब थोड़ा सफाई करके इसको पैक करके दे दूंगा कस्टमर को, ध्यान रहे। और इसको जब बनने के बाद में आपको एक से दो से तीन घंटा ज़रूर अपने दुकान पे चला के दीजिएगा कस्टमर को, ताकि इसमें थोड़ा सा कुछ और probalam हो सकता है तो इसको आप सुधार के दीजिएगा, या जो भी है इसको सुधारना पड़ेगा दोस्तों आपको। तो यही है दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों। पसंद आया दोस्तों तो हमारे वीडियो को एक लाइक कर देना दोस्तों। अगर हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, मैं बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों आपको। और सब्सक्राइब करने के साथ आपको बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि आने वाला किसी भी लेटेस्ट वीडियो डालूं तो ये वीडियो आपको जल्द मिल सकेगा दोस्तों। आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करोगे दोस्तों तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा दोस्तों, तो इस समय आप वंचित हो जाओगे हमारे वीडियो देखने के लिए दोस्तों। तो ऐसा नहीं करना दोस्तों, आपको बेल आइकन को ज़रूर ऑल पे सेट कर लेना है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।